आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप फ्यूजन बोंसाई कैसे बनाए हैलो गाइज मैं हर्सराज और आज मैं आपको बताऊंगा कि आप फ्यूजन बोंसाई कैसे बनाए तो फ्यूजन बोंसाई मैं नीम के प्लांट से बना रहा हूँ तो यह देखे, यह हमारा लगवग 1-year plant है, 1-year का, और face में मैंने 3 plant लगाए हुए है, और fusion मतलब होता क्या है, पहली बात तो यह है, fusion यह होता है कि जैसे ग्राफ्टिंग करते है, उसी तरह fusion भी होता है, fusion होता है fuse करना, सभी plant को एक साथ fuse करना, एक साथ लगाना, एक साथ च प्लांट को तो उसमें आपको सेथ लिखेगा, तो आपको fusion भूंसाई बनाने के लिए सबसे पहले आपको प्लांट का सेलेक्शन करना होगा, प्लांट को भी प्लांट ले सकते है आप, जो कि इसमें सबसे सबसे बेस्ट है, पाइकस तो कोई भी वेराइटी फ्यूज कर ल पड़ेगा हलका साथ छील कर, अब ब्लेड की मदद से इसे हटा सकते है, सार्फ ब्लेड की मदद से, गाइज ये देखिए इसे मैंने अब छील लिया है, अब मैं इसे फ्यूज करता हूँ, तो मैं इसे टाइटली बांद देता हूँ, सभी को एक साथ रख कर बांदना हां, ताकि एर गैप ना बचे, अगर एर गैप होगा तो ये फ्यूज नहीं होगा, अब गाइज ये देखिए, मैंने इसे ट्रेड की मदद से टाइटली बांद दिया है, ताकि इसमें एर गैप ना बने, तो इसमें एर गैप नहीं है, तो ये फ्यूज हो जाएगा, तो इसे मुझे वन मन तक इसी तरह रखना है, आप चाहे तो इसे वाइर से भी बेंड कर सकते हैं, और फिर अब उपर का जो काम है, मैं उसे थ्वासा कर लेता हूँ, प्रूनिंग, और फिर इसे थ्वासा वाइरिंग करना है, ये देखिए, काफी ओवर ग्रोथ है ये, गाइस अब मैं इसमें वाइरिंग कर लेता हूँ, अब मैं इसका थ्वासा सेपिंग कर लेता हूँ, तो मैं इसका हाइट यहां तक रखता हूँ, उसके बाद बाकी सबको मैं फिरून करूँगा, नीम का जो प्लांट है, ये एक मैडिसनल प्लांट है, तो इसे आप घड़ पे ग्रो कर सकते काफी आसानी से, आप इसमें जब कट करेंगे, तो रूल वाइका यूज कर रहा है, गाइज, अब मैं इसे स्ट्रक्चर दे चुका हूँ, तो आप मुझे इसे बस सेपिंग पर ध्यान देना है, तो यही हमारा स्ट्रक्चर रहेगा, ये एक ब्लूमिंग स्टाइल है, और साथ ही साथ ये फ्यूज किया हुआ, तो ये फ्यूजन बोन्स आई हो गया, तो आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करें और चनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किये, तो नीचे आप देख रहे हुए नीचे रेड बटन, तो उसे जाकर जल्दी से क्लिक कर ले, और साथ ही साथ उसके बगल में बेल आइकन आएगा, तो उ अगर